हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम देखेंगे Paal Knorr synthesis of the thiophene. तो दोस्तों इसमें जनरल रिएक्शन क्या होती है देखिए, वन फोर डाइकार्बोनाइल कंपाउंड हमारे फॉस्फोरस पेंटासल्फाइड के साथ रिएक्ट होता है in the presence of acid और हमें क्या मिलता है, thiophene. ये thiophene का पूरा स्ट्रक्चर है। तो चलिए मैकेनिज्म देखते हैं। तो मैकेनिज्म में हमें वन फोर डाइकार्बोनाइल का कंपाउंड लेना है। तो हम कैसे ड्रॉ करेंगे वो कंपाउंड? सिंपल है दोस्तों, चार कार्बन निकालो, ओके, नेमिंग, नंबरिंग दो, वन, यहाँ पर टू, थ्री एंड द फोर. ये क्या कह रहा है, वन एंड द फोर के ऊपर कार्बोनाइल ग्रुप आ जाएगा, यानी कि ए वाला ग्रुप। ओके, तो यहाँ पर क्या है, फर्स्ट कार्बन है, तो यहाँ पर हम डबल बॉन्ड ओ लगाएंगे। फोर्थ पे लगाओ, ओके, यहाँ पर भी लगाया हमने। देखिए अभी कार्बन की वैलेंसी सेटिस्फाई करने के लिए यहाँ पर कितने एच चाहिए, one two three and the four, क्योंकि एक कार्बन चार बॉन्ड बनाता है, तो वैलेंसी सेटिस्फाई हो जाएगी। यहाँ पर भी दो, और देखिए यहाँ पर, यहाँ पर हम क्या लेंगे, यहाँ पर आर वन और यहाँ पर आर टू लेंगे। तो यहाँ पर हमने सी एच थ्री, यहाँ पर सी एच थ्री लगाया, तो ये क्या बनेगा, पूरा कीटोन बनेगा, वन फोर डाई कीटोन बनेगा। तो वैसे ही है दोस्तों। तो हमने क्या किया है, वन फोर डाई कार्बोनाइल का कंपाउंड लिया है। अभी इसकी रिएक्शन किसके साथ होती है दोस्तों, हमारे फॉस्फोरस पेंटासल्फाइड के साथ होती है, जिसके पास दो लोन पेयर होते हैं। तो अभी क्या होता है देखिए, सबसे पहले इस सल्फर, इस सल्फर क्या करता है, इस वाले ऑक्सीजन को क्या करता है, रिप्लेस करता है। ये सल्फर क्या करता है, इस वाले ऑक्सीजन के साथ रिप्लेस करता है, तो हमारा स्ट्रक्चर बनेगा। मैं एज इट इज़ लिख रहा हूँ, देखिए ये देखो, हम्म, यहाँ पर सी, यहाँ पर डबल बॉन्ड हो, इस ओ की जगह क्या आ जाएगा, सल्फर आएगा। ये क्यों रिप्लेस करेंगे हम इसको, क्योंकि हमें क्या चाहिए, हमारे रिंग में सल्फर आना चाहिए। हमारे रिंग में क्या चाहिए, हमें सल्फर आना चाहिए। तो, तो ये सल्फर क्या करता है, इस ऑक्सीजन को रिप्लेस करता है और खुद ब खुद यहाँ पर चला आ जाता है, जिसके ऊपर लोन पेयर होते हैं दो। यहाँ पर देखो कोई चेंजेस नहीं आएगा दोस्तों, यहाँ पर आर वन और यहाँ पर क्या आ जाएगा, आर टू। हमने क्या किया है, सिर्फ इस ऑक्सीजन के जगह हमारा प्यारा सल्फर लिया है। अभी देखिए होता क्या है, अभी ट्विस्ट आ जाता है। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर H प्लस यानी कि एसिड के साथ हम क्या कर रहे हैं, रिएक्शन कर दे, कर रहे हैं।
तो यहाँ पर देखिए जो कार्बन फोर्थ कार्बन है उसके ऊपर कार्बन और ऑक्सीजन में ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव ऑक्सीजन होता है, तो इसलिए क्या करता है, ये जो बॉन्ड है इसके में दो लोन, यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन है, ये दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन ए ऑक्सीजन अपनी ओर खींच लेता है। अगर ये अपनी ओर खींच लेता है तो यहाँ पर कार्बन की वैलेंसी अनसेटिस्फाई हो जाएगी, क्योंकि एक कार्बन चार बॉन्ड बनाता है। अगर एक कार्बन यहाँ पर नहीं रहेगा तो वन टू थ्री, थ्री ही हो गए, तो एक बॉन्ड चाहिए। तो सल्फर क्या करता है, उसके पास लोन पेयर होता है, तो एक लोन पेयर डोनेट कर, करता है इस वाले कार्बन को और बॉन्ड बनाता है। और जो इस, इस ये जो ऑक्सीजन है वो क्या करता है, लोन पेयर अपनी ओर खींच लेता है और ये किसको देता है, इस वाले एच को देता है। तो हमारा जो एच है वो इस वाले ऑक्सीजन पर क्या हो जाता है, अटैच हो जाता है। तो चलिए हमारा स्ट्रक्चर क्या आएगा हम देखते हैं। ऊपर वाले कार्बन मैं वैसे ही लिख रहा हूँ, एच एच, यहाँ पर भी था एच, यहाँ पर भी था एच, समझे दोस्तों। हम्म, तो देखिए अभी हम्म, यहाँ पर आर वन और यहाँ पर क्या आ जाएगा, ओ आएगा और एच, क्योंकि इसको क्या कर रहा है, ओ इलेक्ट्रॉन प्रोवाइड कर रहा है। इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, प्रोवाइड कर रहा है हाइड्रोजन को। अभी देखो यहाँ पर क्या अटैच होगा, हमारा सल्फर, जिसके ऊपर अभी पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। और यहाँ पर क्या था, पहले से ही यहाँ डबल बॉन्ड था, इस वाले कार्बन और सल्फर के साथ डबल बॉन्ड था। अभी देखो कभी आपने देखा है सल्फर के ऊपर पॉजिटिव चार्ज? नहीं ना। तो क्या करेगा ये सल्फर, क्या करेगा, ये इस बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन है वो अपनी ओर क्या करेगा, खींच लेगा। वो अपनी ओर क्या करेगा, खींच लेगा और यहाँ पर लोन पेयर लेकर यहाँ पर जो पॉजिटिव था वो न्यूट्रल बन जाएगा। तो यहाँ पर हमारे सल्फर के ऊपर कुछ ऐसे चार्जेस आ जाएंगे, लोन पेयर आ जाएंगे, दो लोन पेयर आ जाएंगे। ओके, तो अगर ये बॉन्ड यहाँ से चला जाएगा तो इस वाले कार्बन की वैलेंसी अनसेटिस्फाई होगी, वन टू थ्री बॉन्ड हो गए तो एक बॉन्ड चाहिए, तो ये हाइड्रोजन क्या करेगा, एडजस्टमेंट करेगा, ये खुद ब खुद निकल जाएगा फ्री रेडिकल के, अ, रूप में और हमें क्या देगा, यहाँ पर डबल बॉन्ड देगा। और देखिए यहाँ पर क्या होता है, ये तो पहली बात हो गई। दूसरे में क्या होता है, यहाँ पर OH था वो अपना एक इलेक्ट्रॉन लेकर बाहर चला आ जाता है। यहाँ पर जो एक H था वो अपना एक इलेक्ट्रॉन लेकर बाहर चला आ जाता है और एच टू ओ बनाता है, यानी कि एच टू ओ क्या बाहर निकलेगा। और देखिए जो यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन है, यानी कि इस कार्बन के पास एक इलेक्ट्रॉन, इस कार्बन के पास एक इलेक्ट्रॉन, तो क्या करते हैं, दो इलेक्ट्रॉन का एक बॉन्ड ये दोनों कार्बन बना देते हैं। तो देखिए हमारी नेक्स्ट स्टेप क्या आएगी दोस्तों, यहाँ पर कार्बन, यहाँ पर कार्बन, एक एच क्या चला जाएगा, तो बाकी क्या है, सिर्फ एक एच और यहाँ पर उसका एक इलेक्ट्रॉन। यहाँ पर नीचे देखिए आर वन, ये वैसा ही आएगा। उसके बाद में ओ एच तो चला गया है, लेकिन अच्छी बात क्या है, उसने एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर भी छोड़ रखा है। तो ये देखिए दो इलेक्ट्रॉन एक बॉन्ड, यानी कि इस वाले कार्बन और इस वाले कार्बन पे क्या आ जाएगा, डबल बॉन्ड आ जाएगा। और देखिए ये जो हमारा सल्फर है वो इस बॉन्ड से दोनों भी इलेक्ट्रॉन अपनी ओर खींच लेता है। पहले पॉजिटिव था लेकिन उसने इलेक्ट्रॉन लिए अपनी ओर, तो क्या बन जाएगा, नेगेटिव बन जाएगा। और पॉजिटिव नेगेटिव क्या बनते हैं, न्यूट्रल बनते हैं, यानी कि सल्फर के ऊपर फिलहाल कोई चार्ज नहीं आएगा। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, सिर्फ सिंगल बॉन्ड आ जाएगा। पहले क्या था, डबल बॉन्ड था, अब यहाँ पर सिर्फ सिंगल बॉन्ड चला आ जाएगा। अभी देखो ये पहले ही बॉन्ड था, अभी इस हाइड्रोजन ने क्या किया है, एक बॉन्ड था वो यहाँ पर डिस्प्लेस किया है, तो इस वाले कार्बन और इस कार्बन में क्या आ जाएगा, डबल बॉन्ड आ जाएगा। और यहाँ पर क्या है, आर टू अटैच है। तो इसे ध्यान से देखिएगा, ये हमारा है thiophene का स्ट्रक्चर, ये हमारा क्या है, ये हमारा thiophene का स्ट्रक्चर है। तो कुछ ऐसे ही हमारा thiophene बन गया। अभी देखो सभी कार्बन की वैलेंसी सेटिस्फाई है, one two three four, one two three four, one two three four, one two three four, और यहाँ पर सल्फर के ऊपर दो लोन पेयर भी आ गए। तो हमारा thiophene का स्ट्रक्चर कुछ ऐसे होता है दोस्तों। हम्म, तो हमारा ये क्या बन गया, डेरिवेटिव ऑफ द thiophene. तो इसमें क्या क्या हुआ, Paal Knorr synthesis of the thiophene में क्या क्या होता है दोस्तों, one four dicarbonyl compound phosphorus pentasulphate जो कि सल्फर प्रोवाइड करता है, एक्सिस सल्फर प्रोवाइड करता है, और in the presence of acid के साथ रिएक्शन होती है और हमें डेरिवेटिव ऑफ द thiophene मिलता है। तो आई होप दोस्तों आपको ये पूरा समझ में आया होगा। अगर समझ में आया होगा तो कमेंट सेक्शन में थंब दिखाइएगा, और नहीं समझ में आया तो डाउट भी आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। थैंक यू सो मच दोस्तों।